Hello दोस्तों, में आपका स्वागत है। दोस्तों सबसे पहले तो चीज़ मैं आपको बता दूं कि जो इंडिया में हर मंथ का मतलब एक मंथ के रिचार्ज का 28 दिन का होता था, अब फाइनली ट्राई ने उस पर एक्शन लिया है कि आप जो भी रिचार्ज करवाएंगे आपको 30 दिन कम्प्लीटली पूरा मिलने वाला है। दोस्तों अब आते हैं हम यहाँ realme pad mini के बारे में। हालांकि इसमें जो यूनिसोक कुछ फीचर्स इसमें जो है इसमें कंफर्म किया गया है एज अ सर्टिफिकेशन के हिसाब से, जो गीकबेंच पर लिस्ट है कि इसमें कौन कौन सी चीज़ें दे रहे हैं और किस फीचर्स के साथ ये लॉन्च होना है, कैमरे इसके क्या हैं, सारी चीज़ बात करने वाला हूँ। उससे भी इसकी बात कर मैं बता दूं कि अगर चैनल पर पहली बार आना, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पर जरूर प्रेस करना ताकि आपको ऐसे ही वीडियो देखने को मिलती रहे। तो बात हम करें realme pad mini के बारे में, तो हालांकि ये माई स्मार्ट सपोर्ट के हिसाब से दावा किया कि tablet R M P two one zero five B I S certification पर स्पॉट किया गया था कि इससे ये पता चलता है कि इंडिया में जल्द लॉन्च होंगे। और यहाँ पर देखा जा रहा है कि इस टैबलेट में यूनिसोक प्रोसेसर होंगे जो कि एंड्रॉयड 11 पर काम करेगा। और इससे भी जुड़ी जुड़ी खबर realme pad mini से है जो कि मुकुट शर्मा ने बताया था उन्होंने कि R M P two one zero five model number के साथ इन्होंने बताया था कि एल टी I के भी इसमें ऐड होगा, जो कि realme Pad का नया मॉडल होगा, जो कि इंडिया में लॉन्च इससे पहले भी हो चुका था सेम सेम चीज़ें में। अभी पता लगाया जा रहा है कि इसमें अगर हम इसको गीकबेंच के जो सिंगल स्कोर के हिसाब से अगर हम बात करें, जो स्पॉट किया गया, देखा गया 363 है और मल्टी स्कोर 1330 पॉइंट्स पे दिया गया था। एंड्रॉयड टेन में, एंड्रॉयड 11 में है। और इसमें जो अगर हम कैमरे की बात करें तो एफ ई फाइव भी है। अब इसमें अगर हम थोड़ी सी इंटरेस्टिंग चीज़ें अगर हम देखें, जो यूनिसोक प्रोसेसर है, और फिर ये भी बताया जा रहा था कि इसमें फाइव थाउजेंड से हट के जो लगभग 8000 समथिंग आपको पावर बैकअप मिल सकता है। चार्जिंग सपोर्ट का अभी तक जिक्र नहीं किया गया है। बी I S certification पे लॉन्च होने का मतलब है कि जल्द से जल्द ये इंडिया के मार्केट में आने का आने के लिए बिल्कुल रेडी है। और हो ना हो ये अप्रैल, सॉरी अप्रैल कह रहा हूँ, मार्च के फर्स्ट वीक में लॉन्च हो जाएगा realme pad mini। तो दोस्तों बस वीडियो यहीं तक की थी। वीडियो अगर पसंद आता है प्लीज़ आप लाइक करना, शेयर करना। मिलता हूँ ऐसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।